Hello friend, welcome back to our YouTube channel mining concept. हम लास्ट वीडियो में डिफिनेशन सीरीज़ का फर्स्ट सीरीज़ को देखा था। आज हम लोग देखेंगे डिफिनेशन सीरीज़ का सेकंड वीडियो को। इस वीडियो में कुछ डिफिनेशन, इंपॉर्टेंट डिफिनेशन को लाया हूँ, चलिए डिस्कस करते हैं। लेकिन डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा हम आपसे शेयर करना चाहूँगा। डिफिनेशन से कोई भी माइनिंग सरदार ओवरमैन का कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन हो या डीएमएस का जो हाल ही में मार्च 2021 में जो एग्ज़ाम हुआ था सेकंड क्लास फर्स्ट क्लास का, उसमें करीब करीब 5 से 10 क्वेश्चन पूछा गया था। इसलिए मैं इस टॉपिक को चुना हूँ और मेरा इच्छा है कि मैं पूरा डिफिनेशन कवर करूँगा जो रेगुलेशन में है, उसके अलावा भी जो इम्पोर्टेंट डिफिनेशन होगा माइनिंग में उसको भी मैं कवर करूँगा। चलिए देखते हैं डिफिनेशन को। आज का डिफिनेशन जो है Banksman, Onsetter और Inset, ये तीनों डिफिनेशन को हम समझते हैं डायग्राम के थ्रू। Banksman, ये देख लीजिए, इस shaft है, shaft है, तो इस shaft का ये टॉप और ये बटम है, है ना। तो टॉप में जो जो shaft का टॉप में जो सुपरिटेंडेंट के रूप में प्रेजेंट रहते हैं उनको हम कहते हैं Banksman. इनका काम क्या है? मैन पावर या मटेरियल या टूल्स को लॉयर करना, राइज करना और सिग्नल देने का काम होता है। Banks, banksman as a appointed person होते हैं जो वहाँ पर टॉप में सुपरिटेंडेंट के रूप में काम करते हैं। इनका मेन काम है लॉयरिंग, राइजिंग एंड सिग्नल देना, है ना। कई बार होता है कि अगर यहाँ प्रेजेंट कोई नहीं रहते हैं तो टैप में लिफ्ट जो है, टोली जो है, केज जो है, केज में से क्या करते हैं आदमी ऑटोमेटिक जाके चढ़ जाते हैं और ठीक से बैठे भी नहीं है, खड़े हुए भी नहीं है कि वन हो गया, नीचे चला गया, तो उससे एक्सीडेंट होने की खतरा ज़्यादा रहता है। इसलिए Banksman को पोस्ट किए जाते हैं। तो Banksman लॉयरिंग और राइजिंग और सिग्नल देने के लिए जो टॉप में प्रेजेंट रहते हैं उसको हम Banksman कहते हैं। और जो बॉटम में अपॉइंटेड पर्सन रहते हैं जो सुपरिटेंडेंट के रूप में काम करते हैं और उनका काम क्या है, राइजिंग, लॉयरिंग और सिग्नल देना, तो उसको हम कहते हैं Onsetter. तो ये shaft के थ्रू हम समझें कि Onsetter जो बटम में होते हैं उनको Onsetter कहते हैं, जो टॉप में होते हैं उनको Banksman कहते हैं। दोनों का काम क्या है, लॉयरिंग, राइजिंग और सिग्नल देना। अब इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज आदमी हो जाते हैं कि सिग्नल देने का काम किसका कहाँ है। तो Banksman का सिग्नल देने का काम टॉप में होता है और Onsetter का काम जो है सिग्नल देने का बॉटम में होता है, और मे भी अगर ऐसा ज़रूरत पड़ा तो Inset में भी सिग्नल देने का रिस्पॉन्सिबिलिटी Onsetter का ही होता है। तो हम समझे Banksman और Onsetter कौन है। अब समझते हैं Inset क्या है। जब कोई shaft या इंक्लाइन का बीच में कोई प्लेटफॉर्म या लैंडिंग हो तो उसको हम कहते हैं Inset. कोई भी टॉप, कोई भी shaft या इंक्लाइन का अगर टॉप और बॉटम के बीच में कोई अगर लैंडिंग प्लेटफॉर्म या उससे कोई अगर टनल गया है, जैसे यहाँ से अगर कोई टनल आया और यहाँ वर्क हो रहा है, इस एरिया में अगर वर्क हो रहा है, यहाँ से जाके वर्क करना है, तो भी हम इसको Inset ही कहेंगे। तो दोस्तों Inset, Banksman, Onsetter को हम बढ़िया से समझें। और एक चीज़ बता दूं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए याद करने से बेहतर है कि उस टर्म को बहुत बढ़िया से समझें। तो मैं आज कोशिश किया कि आज इस टर्म को आप बढ़िया से समझें। अब इससे रिलेटेड एग्जाम में पूछी गई कुछ क्वेश्चन है, आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। जैसे the duty of Banksman to transmit signal, कहने का कह रहे हैं कि Banksman का सिग्नल देने का रिस्पॉन्सिबिलिटी कहाँ है। तो A number bottom of the shaft, top of the shaft, inset of the shaft, both top and bottom of the shaft. तो जैसा कि आपको हम बताएं top of the shaft. Next, the Onsetter responsible for signalling to, कहाँ सिग्नल देने के लिए रिस्पॉन्सिबल है Onsetter. तो Onsetter हम जैसा कि जानते हैं, Onsetter सिग्नल देने के लिए रिस्पॉन्सिबल है बॉटम और Insetter पर। तो bottom of the shaft option है bottom of the shaft, top of the shaft, inset और bottom of the shaft. तो C number answer right. Next है the platform in between the shaft और shaft कॉल्ड। कहने का मतलब है कि ऐसा प्लेटफॉर्म जो है टॉप और बॉटम के बीच में है, उसको हम क्या कहते हैं। तो हम जैसा जानते हैं Inset, तो ऑप्शन नंबर सी राइट। तो दोस्तों आज बस इतना ही। नेक्स्ट definition सीरीज़ का वीडियो के साथ नया कुछ डेफिनेशन के साथ मिलूँगा। आज बस इतना ही। जो दोस्त अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। साथ ही मुझे मोटिवेट करने के लिए कमेंट ज़रूर करें, ताकि आपके लिए नए नए टॉपिक और नए नए वीडियो के साथ जल्द मिल सकूं। Thank you for watching.